नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focusstudywithABHI में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। तो फाइनली रेलवे के एस्पिरेंट्स के लिए एक अच्छी न्यूज़, आपने बहुत सारी वीडियो भी देख रखा होगा, ये नोटिफिकेशन भी आपके पास होगी क्योंकि ये पूरा वायरल है। लेकिन एक चीज़ आपको ये समझना है कि आपने ये तो समझ लिया कि अब एलपी टेक्नीशियन के लिए क्या आप एलिजिबल है या नहीं, मतलब कि योग्यता क्या है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, शैक्षणिक योग्यता क्या, ठीक। लेकिन अब हम बात करते हैं कि इसकी सिलेबस में क्या बदलाव किया जा सकता है या फिर कोई सिंगल यूनिट बदलाव किया जा सकता है भी या नहीं। देखिए, लास्ट जो वैकेंसी आई थी एलपी टेक्नीशियन की 2018 में, जिसमें एक मेजर चेंज देखने को मिला था। आपको मेजर चेंज में बात किया जाए तो सबसे पहले सीबीटी वन मोड को ऐड किया गया, फिर सीबीटी टू मोड को ऐड किया गया। सीबीटी वन में ये फिक्स कर दिया गया, अंतिम अंतिम क्षण में एक महीना पहले ये डिसाइड कर दिया गया आपके साथ कि साइंस में, मैथ्स में और रीजनिंग में और जनरल अवेयरनेस से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देखिए, ये रेलवे के इतिहास में फर्स्ट टाइम 2018 में ऐसा हुआ जब आपको पता चल रहा था रेलवे के एस्पिरेंट्स को कि साइंस से, मैथ्स से, रीजनिंग से और जनरल अवेयरनेस से कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देखिए, बहुत बारीकी से हर एक चीज को मैं यहां बतला रहा हूं और 2018 में मैंने खुद पेपर दिया, सीबीटी वन, सीबीटी टू, साइको, हर एक रिजल्ट आप इस यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं जो मैंने क्वालिफाई किया। तो एक एक चीज को आप समझिएगा। तो ये बात रही एक मेजर चेंज सीबीटी वन को इंक्लूड किया गया, जहां पर आपका एक फिक्स क्राइटेरिया रख दिया गया 40% जनरल कैटेगरी के लिए लाना ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर आपको सीबीटी टू में सबसे बड़ा मेजर ये किया गया कि यहां पर आपको एक तो आपका ट्रेड पेपर रखा गया सत्तर, पचहत्तर क्वेश्चन जो आपको क्वालिफाई करना ही करना है। अगर ये ट्रेड पेपर क्वालिफाई नहीं किए तो कोई मतलब नहीं है अब आपका आगे। दूसरे इसमें इंक्लूड क्या किया गया, मैथ, रीजनिंग, साइंस के साथ साथ इसमें बेसिक साइंस, इंजीनियरिंग ड्राइंग, खास करके इंजीनियरिंग ड्राइंग, बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग ड्राइंग के 40 सवाल। एक बहुत बड़ा बदलाव यहां पर किया गया रेलवे के एलपी टेक्नीशियन के एग्जाम में। और फिर आपका साइको एज it is जो आपका 5 टेस्ट होता था सेम एज it is रखा गया, बहुत आसान होता है, आराम से आप क्वालिफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो अब क्या, जैसे कि आपने क्वालिफिकेशन में आपने बात की थी, देखिए 2018 से पहले जो एलपी टेक्नीशियन की वैकेंसी आई थी 2014 में, तो वहां पर ऐसा कुछ फिक्स नहीं हुआ करता था, पीटी मेंस का कंसेप्ट नहीं हुआ करता था, ना ही साइंस, मैथ, रीजनिंग और जीके में कितने नंबर ऑफ क्वेश्चन पूछे जाएंगे ये भी नहीं पता होता था। एक पेपर में ही ट्रेड का भी होता था, साइंस भी होता था, मैथ भी, रीजनिंग भी, ये सारी चीजें मिक्स होती थी, कोई फिक्स पैटर्न यानी कि नंबर ऑफ क्वेश्चन नहीं होते थे। तो 2018 में ये बदलाव हुआ। मैंने कहा था कि अब देखिए 2018 में जो चीजें बदली है इसको एक कंटिन्यू एक लंबे समय तक चलाया जाएगा, क्योंकि एक सिस्टमेटिक वे और एक सच, एक अच्छा उन्होंने एक रिप्रेजेंट किया है या सिलेबस को रेडी करके प्रेजेंट किया था, क्योंकि एक स्टूडेंट भी क्लियर कट माइंड में लेके जा रहे थे कि हाँ साइंस से इतने सवाल आएंगे, मैथ से इतने सवाल आएंगे, रीजनिंग से इतने सवाल आएंगे 2018 में। लेकिन इससे पहले 2018 से पहले ये चीजें नहीं पता हुआ करती थी कि साइंस, मैथ और रीजनिंग से कितने सवाल आएंगे।
अब बात करते हैं जो क्वालिफिकेशन है आपकी। आपको पता है कि अगर आपके पास आईटीआई का आपके पास डिग्री है, ठीक है, तो आप या फिर अप्रेंटिसशिप अभी आपने कर रखा है तो आप टेक्नीशियन के लिए भी एलिजिबल हैं और एलपी के लिए भी एलिजिबल है, लोको पायलट के लिए भी एलिजिबल है। या फिर अगर आपने डिप्लोमा किया है, ठीक है, चाहे आप ट्वेल्थ के बाद किए हो, ठीक है ना, या फिर अगर आपने बीटेक भी कर रखा है, लेकिन एक्सेप्ट याद रखना है सिविल से आपने नहीं किया हो या फिर आईटी से या फिर कंप्यूटर साइंस से, तो ही आप एलिजिबल हो। यानी कि मैकेनिकल वाले, इलेक्ट्रिकल वाले, इलेक्ट्रॉनिक्स वाले, ऑटोमोबाइल। अब देखिए कोई इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग करते, कोई इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग करते, वो सभी एलिजिबल है, लेकिन सिविल और कंप्यूटर वाले एलिजिबल नहीं होंगे। Same as it is diploma वाले भी, ठीक है भाई। आईटीआई वाले आप टेक्नीशियन के लिए भी एलिजिबल है और एलपी के लिए भी एलिजिबल है। लेकिन जो केवल प्लस टू किए हैं या फिर बीएससी किए हैं तो आपके लिए सिग्नल एसएनटी डिपार्टमेंट में जो वैकेंसी आएगी केवल आप उसके ही लिए एलिजिबल होंगे। उसकी वैकेंसी काफी मिनिमम होती है 4000 से 5000। पिछले बार 5000 ही वैकेंसी थी जिसमें हाई कट ऑफ भी रहता। लेकिन यही बात किया जाए आप टेक्नीशियन की या एलपी की, तो अब हालांकि अब तो कट ऑफ अच्छा देखने को मिलेगा क्योंकि अब हर एक स्टूडेंट ने आईटीआई की अपनी डिग्री कंप्लीट कर चुकी है। खैर वो अलग चीज है, कंपटीशन तो हर समय अब बढ़ते ही चला जा रहा है। बाकी यहाँ पे इन्होंने लिख रखा है specified trade for the purpose as above the below. ये अपना इन्होंने आपको आईटीआई के द्वारा अगर आपने फिटर कर रखा है, इलेक्ट्रिशियन, ये सारा ट्रेड के दिया गया है, तो आप क्या है एलपी टेक्नीशियन, एलपी के लिए आप एलिजिबल हो, ठीक है भाई। बाकी आपने वेल्डर किया हो, ये सभी जो है आप टेक्नीशियन के लिए एलिजिबल रहेंगे। तो ये तो आपका जो सेम एज इट इज पिछले साल, पिछले साल इन द सेंस 2018 का जो क्राइटेरिया था वही है। अब बात करते हैं हम लोग सिलेबस में क्या रहने वाला। देखिए क्लियर कट मैं बता रहा हूं, सिलेबस में कोई बदलाव, एक सिंगल यूनिट बदलाव नहीं किया जाएगा एलपी टेक्नीशियन के लिए। सीबीटी वन के लिए अब आपने आपको रेडी कर लेना है आपको सीबीटी वन के मोड के लिए, क्योंकि हाँ ये बात है कि आपका वैकेंसी दिसंबर में नहीं आया तो जनवरी में आएगा। लेकिन हाँ ये है कि आपका एग्जामिनेशन सीबीटी वन होप सो अगर टाइमली करा दे तो करा दे, लेकिन ये थोड़ा लंबा चलेगा, ठीक है ना। लेकिन जो भी है आपको तैयारी करना है। तो यहाँ पे देखिए मैथ, रीजनिंग और सबसे इंपॉर्टेंट आपका साइंस है। साइंस में आपको टेंथ लेवल की चीजें करनी है बहुत अच्छे से, एनसीईआरटी पे पूरा अच्छा पकड़ होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद एनसीईआरटी में पकड़ कैसा होना चाहिए, तो कंसेप्चुअली और न्यूमेरिकली अच्छा स्ट्रांग होना होगा आपको, ठीक है ना। न्यूमेरिकल इन द सेंस कि आप आईटी लेवल के नहीं, लेकिन कंसेप्चुअली न्यूमेरिकल पे मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। फैक्चुअल चीजें बहुत अच्छे याद होनी चाहिए। मैथ में एक अच्छा लेवल अब आपको करना होगा, रीजनिंग में एक अच्छा लेवल बैंकिंग पैटर्न पे। देखिए बैंकिंग पैटर्न कहते ही आप पूरा बैंक में शिफ्ट नहीं होंगे, हल्की हल्की चीजों को बैंक में लेना। मैं बहुत चीजें बताऊं और अब आगे मैं बताते भी चलूंगा। तो ये रहा आपका सीबीटी वन का सिलेबस। सीबीटी टू में सेम वही सिलेबस रहेगा, मैथ्स रहेगा, रीजनिंग रहेगा, बेसिक साइंस और इंजीनियरिंग ड्राइंग। इंजीनियरिंग ड्राइंग की मैंने कई अच्छे अच्छे कंसेप्ट मैंने यूट्यूब पे करवा रखे, बहुत सारे टॉपिक फ्री ऑफ कॉस्ट। आप इंजीनियरिंग ड्राइंग एक बार करिए।
पिछले साल 2018 में भी करवाया था, बहुत स्टूडेंट को प्रॉफिट हुआ, फ्री ऑफ कॉस्ट में कर रहा हूँ, इंजीनियरिंग ड्राइंग करवाया हूँ, पूरा नहीं है अभी आपका प्रोजेक्शन एंड व्यू बचा हुआ है, तो आप एक बार यूट्यूब पे जाकर के देख सकते हैं पूरा का पूरा। पहला टॉपिक इंजीनियरिंग ड्राइंग का, दूसरा लाइंस टॉपिक मैंने बहुत शिद्दत से चीजों को समझा के खत्म कर दिया, ठीक है ना। तो एक बार आप वहां से अवेल करिए। बाकी बेसिक साइंस में भी मैंने फिजिक्स के बहुत सारे चैप्टर करवाए हैं, और जो डिटेल में पढ़ना चाहते हैं साइंस, ठीक है ना, सीबीटी वन के लिए, तो आप हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे। 399 में आपका पूरा साइंस का बैच आपको अवेलेबल है। लेकिन इंजीनियरिंग ड्राइंग और बेसिक साइंस के लिए अब मैं बहुत जल्द आपके लिए कोर्स भी लाऊंगा, एकदम मिनिमम फी में क्वालिटी कंटेंट के साथ। बाकी क्वालिटी कंटेंट कहने का मतलब यह है कि वो बातें मैं बतलाऊंगा कि जिसको मैंने कभी फेस किया है, ठीक है, पेपर में मैंने चीज़ों को देखा है कि क्या एएलपी टेक्नीशियन की नीड है, क्या आपको वहां पर प्रॉब्लम फेस होगा, क्या आप, आपको टेंशन हो सकती है, किस तरह के सवाल आपको बनाने में दिक्कतें आ सकती है, एलपी टेक्नीशियन में क्या रिपीटेशन देखने को मिलता है, चाहे वो ट्रेड में हो, चाहे साइंस में हो, चाहे मैथ्स में हो, चाहे रीजनिंग में हो, ठीक है। क्योंकि ऑलरेडी मैंने भी बैठा 2018 में सीबीटी 1, सीबीटी 2, साइको चीजें को क्वालिफाई किया, तो हर एक चीज को मैं वही बात कहूंगा जो रियलिस्टिक बातें होंगी, ठीक है ना। इधर उधर की बातें, ऑनलाइन की तरह की चीजों की कुछ भी आकर के बोल देना, हाँ ये चीजें होगी कि जो मैंने फेस किया है, जो चीजें आप भी फेस करोगे वो बातें मैं बतलाऊंगा, ठीक है। तो सिलेबस में आपको एक सिंगल यूनिट भी आपको कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा। आप फीटर में जो पढ़ रहे हैं या पढ़ लिए हैं सेम चीज़ वही रहेगी, आप चाहे इलेक्ट्रीशियन में हो, चाहे जो भी आपका टेक्नीशियन ट्रेड हो। बाकी मैथ रीजनिंग साइंस का सेम वेटेज होगा, ये आपके लिए है। बाकी अब अपनी तैयारी को थोड़ा तेज कर ले, होप शो आपकी वैकेंसी दिसंबर के लास्ट लास्ट या जनवरी में भी देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो अब एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है एलपी टेक्नीशियन की। नंबर ऑफ वैकेंसी यानी कि सीट की बात की जाए तो होप सो आप 50,000 आप उम्मीद रख सकते हैं, लेकिन देखिए सीटें तो इससे भी ज़्यादा है, लेकिन रेलवे अपने पास रिजर्व रखेगी। होप सो चालीस हज़ार में ही ये रुक जाए, लेकिन उम्मीद रखे 50 के पास, लेकिन फिर भी 40 तक आपको वैकेंसी देखने को मिल सकती है। 40 इन द सेंस की चालीस हज़ार, ठीक है भाई। चलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। बहुत सारी क्लासेस इस यूट्यूब चैनल पर अपलोडेड है, आप जा करके प्लेलिस्ट में चेक करिएगा, एलपी टेक्नीशियन के नाम से बना हुआ है, इंजीनियरिंग ड्राइंग की वीडियो है। अगर नहीं मिल पा रही है तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, मैं लिंक वहां पे शेयर कर दूंगा, ठीक है। मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।